एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां आप सबको पता है G for grammar and T for translation के वीडियोज आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त, आपका इंग्लिश गुरु प्रभात कुमार सिंह, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Lucent Junior English Grammar के चैप्टर 11, चैप्टर 11 के एक्सरसाइज 2 को लेकर के, जिसमें है indicate the number of the following nouns given in the table. तो टेबल बना करके दिया गया है। टेबल में ऐसे लाइन है, एक लाइन, फिर दूसरा लाइन ये है, तीसरा लाइन ये है, यहाँ मैंने लाइनिंग कर दिया, फिर चौथा लाइन ये है, पांचवा लाइन ये है, छठा लाइन ये है। तो इन सब के सामने आपको जो है बताना है कि ये कौन से नंबर है। जैसा कि आप सबको पता होगा, नंबर दो प्रकार के होते हैं, है ना। एक होता है कौन सा, तो सिंगुलर, और दूसरा कौन सा होता है, प्लूरल। देखिए इसको ध्यान से पढ़ेंगे, प्लूरल नहीं पढ़ेंगे, ये होता है प्लूरल, ठीक है। तो दो प्रकार के होते हैं, इसको बताएं उससे पहले अभी बताना चाहूँगा, ऊपर आई बटन में आपको एक लिंक नज़र आ रहा होगा एक्सरसाइज 1 का, इसी चैप्टर का एक्सरसाइज 1 जिसमें सिंगुलर से प्लूरल बनाना है, उसका लिंक है। इसके अलावा आप ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी चेक कर लें, इस पूरे बुक का आपको जो है वो Playlist जो है बुक के नाम से मिल जाएगा, उसमें इस बुक के सारे एक्सरसाइज आपको मिल जाएंगे। यही नहीं, आपको इसके अलावा जो ऑक्सफोर्ड के जितने भी बुक्स हैं, Oxford current English grammar, Oxford Junior English Grammar, Oxford current English translation, Oxford Junior English translation, उन सब के सॉल्यूशन भी, मतलब उन बुक के नाम पर ही सारे Playlist हैं, वहाँ से आप जा कर के उन सबको देख सकते हैं। चलिए तो शुरू करते हैं। पुलिस, ये क्या होता है? तो पुलिस एक्चुअली माना जाएगा ये प्लूरल ही, ठीक है, लेकिन इसको सिंगुलर के रूप में भी यूज होता है। कैसे? तो ए पुलिस, हालांकि जनरली उसमें पुलिसमैन करा लिखते हैं, लेकिन ए पुलिस भी लिख सकते हैं, ए पुलिस इज कमिंग, तब सिंगुलर। लेकिन केवल पुलिस लिखा रहे तो वह समझ लीजिए कि प्लूरल ही है मेनली। और इसी प्रकार शिप में, शिप कौन सा है? तो यह भी सिंगुलर प्लूरल, ये तो क्लियर है कि सिंगुलर भी रूप यही होता है, प्लूरल भी रूप यही होता है ना। वन शिप इज कमिंग या फिर फाइव शिप आर कमिंग है, यह नहीं कि शिप का शिप्स कर देंगे, ठीक है। मीडिया प्लूरल होता है ऑलरेडी, ठीक है, ध्यान रखेंगे इसका। इसका तो कहेंगे सर सिंगुलर क्या होता है, तो इसका सिंगुलर होता है मीडियम, जान करके आपको आश्चर्य होगा, ये मीडियम होता है सिंगुलर, इसी से मीडिया बना है, ठीक है। प्रूफ जो है वो सिंगुलर होता है। अब आगे बढ़ेंगे, जेंट्री है ना, जेंट्री हमेशा प्लूरल होता है, आपके बुक में लिस्ट दिया हुआ है। न्यूज हमेशा सिंगुलर होता है, ये ध्यान में रखेंगे। पब्लिक हमेशा, जैसे पीपल प्लूरल होता है वैसे ही पब्लिक हमेशा प्लूरल होगा। कैटल, कैटल माने होता है दुधारू पशु, है ना, वैसे मवेशी कहते हैं, कैटल मीन्स मवेशी, जो दूध देने वाले पशु हैं, जैसे गाय, भैंस, बकरी, ऊँट, है ना, तो ये कैटल होते हैं। कैटल भी हमेशा प्लूरल ही होते हैं। फिर आ जाइए पोएट्री, ये हमेशा जो है वो सिंगुलर होगा। कार्ड्स हमेशा प्लूरल होगा, है ना। ड्वार्फ्स तो प्लूरल है क्योंकि ड्वार्फ का प्लूरल ड्वार्फ्स होता है। लोव्स, ये लोफ सिंगुलर होता है, एल ओ ए एफ, है ना, जैसे लोफ ऑफ ब्रेड, तो ये लोव्स है इसलिए ये प्लूरल है।
आगे बढ़ेंगे, फिर अगला जो लाइन है वो यहाँ से यहाँ तक का है, इस काले वाले लाइन के नीचे। इकोनॉमिक्स, ये कोई भी सब्जेक्ट का नाम इकोनॉमिक्स, फिजिक्स भले ही एस लगाओ, ये हमेशा सिंगुलर होगा। सीनरी यानी दृश्य, यह भी सिंगुलर होगा। थीसिस, यह भी सिंगुलर है, है ना। इस थीसिस का प्लूरल होता है थीसिस, है ना। ये थीसिस क्या होता है, वही जो पीएचडी वगैरह करते हैं तो लिखते हैं। फिर इसी प्रकार ये रेडियाई है, R A D I I, उच्चारण पढ़ेंगे रेडियाई, बहुत लोग रेडियस है ना, रेडियाई, रेडियस सिंगुलर होता है, रेडियाई प्लूरल होता है। फोलियो सिंगुलर है, फोलियो जिसका प्लूरल होता है। रिचेज, रिच से रिचेज बना है, ये प्लूरल होता है। और डेटा भी प्लूरल होता है, ये जो डाटा कहते हैं आज मेरा डाटा ख़त्म हो गया मोबाइल का, तो वो डेटा होता है और डेटा हमेशा प्लूरल होता है। एडवाइस हमेशा सिंगुलर होगा। मैन ऑफ वॉर क्लियर है, सिंगुलर है, मैन ऑफ वॉर होता तब प्लूरल। कोर्ट्स मार्शल प्लूरल है, कोर्ट मार्शल होता तो सिंगुलर होता। कमांडर्स इन चीफ, फिर वैसे ही कमांडर इन चीफ होता तो सिंगुलर, एस लगा हुआ है इसलिए यह भी प्लूरल है। कलर्जी यानी पादरी लोग, ये भी हमेशा ये रटंत विद्या है कि ये प्लूरल होते ही होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये छोटा सा एक्सरसाइज था, यहाँ पर ये समाप्त हो गया। उम्मीद करता हूँ आपने मिला लिया होगा, आपको कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी। फिर भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो कमेंट करें, मैं रिप्लाई ज़रूर देता हूँ, थोड़ी देर से ही सही। और जिसमें कन्फ्यूज़न हो वो क्वेश्चन कमेंट करेंगे तो मुझे रिप्लाई करना आसान हो जाएगा। बाकी हमारे वीडियोज़ कैसे लगते हैं ये भी कमेंट करें। एक रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हैं या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल में ऑल को प्रेस कर दे, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके और पहले के वीडियोज़ आपको ढूंढने में आसानी हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।